ना अगर अगर, ना कॉर्नफ्लावर, ना मैदा, ना आटा, सिर्फ कच्ची कैरी और थोड़े से मसालों के साथ आज ये कैंडी बनाएंगे जो एकदम आसान है बनाने में और खाने में बहुत टेस्टी बनती है। तो फ्रेंड्स, I hope आज की सिंपल सी रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं इसे। तो इस कैंडी को बनाने के लिए हमें लेने हैं कच्ची कैरी। तो मैंने यहाँ आधा किलो कच्ची कैरी ली और पहले से इनको अच्छे से धो के साफ़ करके रख लिया है। अब इन कैरियों का हमें छिलका उतार लेना है। आप चाहें तो पीलर या फिर नाइफ, जैसे भी आप कंफर्टेबल हो उससे इसका छिलका उतारना है। उसके बाद हम इस तरीके से इनको रफली कट कर लेंगे। कट करने के बाद इन आंबियों को अब हम एक जार लेंगे और इसके अंदर ये जो आंबी है वो डाल देंगे। साथ में ही इसके हम डालेंगे करीबन एक से डेढ़ टेबलस्पून पुदीना। तो मेरे पास ड्राई पुदीना रखी है, अगर आपके पास ताज़ा पुदीना की पत्ती है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ एक डेढ़ टेबल स्पून ही इसमें ऐड करना है। इतना ही डालना है कि जो हमारी आंबी है वो आराम से पिस जाए। बस बस ढक्कन लगा के इसको अच्छे से हम पीस लेंगे। पीसने के बाद अब ये जो पेस्ट है इसको हम कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब साथ में ही इसके कुछ हम मसाले और ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं ले रही हूँ सबसे पहले एक कप शुगर। तो मैंने यहाँ चीनी यूज़ किया फ्रेंड्स, आप चाहें तो यहाँ पर देसी खांड या फिर जो मिश्री होती है वो भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे ये कैंडी खाने में और ज़्यादा टेस्टी भी बनेगी और हेल्थी भी बनेगी। साथ में ही आधी छोटी चम्मच डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, एक छोटी चम्मच डालेंगे चाट मसाला, आधी छोटी चम्मच सादा नमक ऐड करेंगे और एक छोटी चम्मच काला नमक डालेंगे। आप चाहें तो यहाँ भुने हुए जीरे का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, पर मैं नहीं डाल रही हूँ। बस अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम एक बार मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इस कढ़ाई को हम आंच पे रखेंगे और तेज़ आंच पे इसको पकाएंगे। तो कंटिन्यू चलाते हुए इसको पकाना है। जब इसमें इस तरीके से बड़े-बड़े बबल्स आने शुरू हो जाएं, यानी छींटे आने लगे, तो उस स्टेज पे इसको हम ढकेंगे और मीडियम आंच पे इसको कम से कम दो से तीन मिनट ऐसे ही कुक कुक करेंगे। बीच बीच में थोड़ा बहुत इसको हमें चलाते रहना है ताकि जो हमारा ये मिक्सचर है वो जले नहीं। जब आपको लगे कि दो तीन मिनट के बाद इसके जो बबल्स है थोड़े सेटल हो गए, तो इस स्टेज पे आंच को हम लो और मीडियम के बीच में रखेंगे और इसे कंटिन्यू चलाते हुए अच्छे से पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, आपको पता ही है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि इसमें हम कोई कॉर्नफ्लावर, अरारोट वगैरह नहीं डालेंगे, तो ऐसी सिचुएशन में फिर इसको हमें अच्छे से कुक करना है ताकि जो इसके अंदर का मॉइस्चर वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। अगर हम अच्छे से इसको कुक नहीं करेंगे, थोड़ी बहुत नमी इसके अंदर रहती है, तो जो हमारी कैंडी है वो अच्छे से सेट नहीं हो पाएंगी, बन नहीं पाएंगे। तो इसलिए इसी तरीके से इसको लगातार चलाते हुए बढ़िया से हमें कुक करना है। तो करीबन चौदह पंद्रह मिनट इसे कुक करने के बाद आप देख सकते हैं जो मिक्सचर है वो पहले से काफ़ी आपको गाढ़ा नज़र आ रहा है और जो शुगर है वो हल्की सी कैरमलाइज होकर आपको सरफेस में नज़र आ रही है।
साथ में जो मिक्सचर है वो इस तरीके से कढ़ाई को छोड़ भी रहा है, तो बस यही इंडिकेशन है कि जो हमारा मिक्सचर है वो अच्छे से कुक हो गया है। अब इस स्टेज पे फ्रेंड्स मैं इस मैं ऐड कर रही हूँ करीबन दो पिंच ग्रीन फूड कलर, जिससे कैंडी में कलर बहुत अच्छा आएगा। वैसे ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहें तो बिल्कुल इसे स्किप कर सकते हैं, इसके बगैर बना सकते हैं, बस इससे कलर थोड़ा अच्छा आता है। बस अच्छे से फूड कलर डालने के बाद इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद करीबन एक डेढ़ मिनट और इसे कुक करेंगे। तो करीबन एक डेढ़ मिनट और इसे कुक करने के बाद मैंने यहाँ मिक्सचर को 16 मिनट कुक कर लिया है और आप देख सकते हैं मिक्सचर बिल्कुल कुक हो गया अच्छे से। बस अब आंच बंद कर देंगे। फ्रेंड्स आप ध्यान रखिएगा कि इसको कम से कम आपने 15 से 16 मिनट तो ज़रूर कुक करना है, नहीं तो आपकी कैंडी सेट नहीं होगी। ध्यान रखिएगा आप पकाते समय इसको। तो बस अब ये जो मिक्सचर है इसको हमें सेट करना है, तो उसके लिए यहाँ मैं इस तरीके से एक प्लेट ले रही हूँ, आप थाली में भी सेट कर सकते हैं। और इसको हम घी के साथ ग्रीस कर लेंगे। ग्रीस करने का फ़ायदा ये होगा कि जो हमारी कैंडी है वो इसमें आराम से निकल जाएगी, चिपकेगी नहीं ज़्यादा। तो बस अब ये जो मिक्सचर है वो सारा हम इसके अंदर डाल देंगे और उसके बाद स्पैचुला से इसको लेवल कर लेंगे। लेवल करने के बाद अब इसकी जो ऊपर की सरफेस है इसको हमें थोड़ा सा क्लीन करना है, तो उसके लिए एक कटोरी पे हम थोड़ा सा घी या ऑयल लगाएंगे और इस तरीके से हम इसकी जो ऊपर की सरफेस है उसको लेवल कर लेंगे। अब इसके बाद हम इस तरीके से एक थाली में पानी डालेंगे और इसमें एक कटोरी रखेंगे और ये जो प्लेट है इसके ऊपर इस तरीके से रख देंगे। ऐसा करने से जो चींटियाँ वगैरह हैं वो हमारी बर्तन के ऊपर नहीं आएंगी। तो बस अब इस थाली को रखेंगे हम धूप में करीबन दो दिन के लिए, ताकि ये अच्छे से सूख जाए। रात को आप पंखे के नीचे रख दें और दिन में आपने धूप में सुखाना है। तो मैंने करीबन यहाँ तीन दिन लगे फ्रेंड्स इसको सुखाने में और आप देख सकते हैं कैंडी बहुत अच्छे से सेट हो गई है। तो अब हम नाइफ से इसमें इस तरीके से कट लगा लेंगे। तो ये जो मिक्सचर है ना वो चिपकता बहुत ज़्यादा है, तो आप थोड़ा सा जो नाइफ है उसके ऊपर घी या फिर पाउडर शुगर लगा लें ताकि आराम से आप इसको कट कर पाएँ। तो छोटे छोटे पीस में ही इसको कट करना है, क्योंकि कैंडी अभी बड़े बड़े पीस तो खा नहीं पाएंगे, छोटे छोटे ही खाए जाते हैं। तो इस तरीके से छोटे छोटे पीस में इनको हम कट कर लेंगे। तो बस ये हमारी कच्ची कैरी की कैंडी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है छोटी छोटी कैंडी। अब आप चाहें तो इनको ऐसे ही खा सकते हैं, पर अगर आपको उनका टेस्ट थोड़ा सा और इन्हेंस करना है तो उसके लिए इन कैंडीज़ को हम पाउडर शुगर के अंदर कोट करेंगे ताकि ये खाने में और ज़्यादा टेस्टी लगे और साथ में ही इनकी जो शेल्फ लाइफ है वो भी बढ़ जाए। तो अभी स्टेज पे अगर फ्रेंड्स आप इनको स्टोर करना चाहते हैं तो आप किसी एयर टाइट कंटेनर में इसको डालें, साथ में पाउडर शुगर इसके अंदर ऐड कर दें, जिससे जो कैंडी के अंदर मॉइस्चर होगा ना वो पाउडर शुगर सोक कर लेगी और आपकी कैंडी सोगी नहीं बनेगी। तो बस ये हमारी कच्ची कैरी से बनी कैंडी बिल्कुल तैयार है। आपने देख ही लिया, बनाना तो बिल्कुल ही आसान है इनको, तो आप बनाइएगा ज़रूर फ्रेंड्स। I hope आज की सिंपल सी रेसिपी आपको पसंद आई है, थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ में ही आप इस रेसिपी को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं और ऐसी ही सिंपल सी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ में।